नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे मसालों के पौधों के बारे में जिन्हें कि हम अपने गार्डन में Grow bags में लगा सकते हैं और उनसे हम मसाले अपने किचन में यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार देख रहे हैं वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हम। जो पौधे मैं अपने गमलों में अपने छत पर लगा रखा हूँ, मैं उन्हीं के बारे में बात करूँगा और कुछ एक्स्ट्रा प्लांट्स जो आप लगा सकते हैं मैं उनको भी बताऊँगा। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहें। दोस्तों, मैं पहले पौधे के बारे में बात कर रहा हूँ जो मेरा गरम मसाला का पौधा है। आप देख सकते हैं इसकी लीव्स आप अपने घर में यूज कर सकते हैं। किसी भी सब्जी में जो सब्जी आप बनाते हो उसमें यूज कर सकते हो, चाय में यूज कर सकते हैं आप इसकी लीव्स। इसकी लीव्स से गरम मसाले की खुशबू आती है, तो आप गरम मसाले के पौधे को अपने छत पे लगा सकते हैं। दोस्तों, सर्दियों में मसालों के पौधे की बहुत ही खास केयर होती है। इन्हें नमी बहुत ज़्यादा पसंद नहीं होती, इसलिए इनकी जो मिट्टी आप तैयार करें, मैं बता दूं सभी की मिट्टी एक सी होती है। मैं मिट्टी कैसे तैयार करनी वीडियो के आखिर में बताऊंगा। इससे पहले मैं सभी पौधों के बारे में बता दूं और इनकी केयर बता देता हूं। दोस्तों, गरम मसाले का पौधा वाटरिंग आप सर्दियों में बहुत ही कम कर दीजिए, वरना आपका पौधा सूख जाएगा। तो आप गरम मसाले के पौधे को अपने गमले में अपने छत पर जगह दे सकते हैं। दूसरा पौधा दोस्तों दालचीनी का है और दालचीनी के पौधे को भी आप 12 बाई 12 के ग्रो बैग में लगा सकते हो या गमले में। अगर मिट्टी के गमले में लगाते हो तो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि एयरेशन अच्छी मिलती है। दोस्तों, एक चीज़ की बहुत ही खास ख्याल रखिएगा, आप जब भी नर्सरी से मसाले के पौधे लाइएगा तो ये जांच लीजिएगा कि पौधा ग्राफ्टेड हो, बीज से उगाया हुआ पौधा ना हो। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये मेरा दालचीनी का पौधा है ग्राफ्टेड, और एक दूसरा पौधा भी देखिए, इसमें फ्लावर्स भी आ रहे हैं। बहुत बड़े पौधे नहीं होंगे और इनकी स्टेम्स मजबूत होंगी। तो आप दालचीनी को, इनकी जो पौधे की खाल होती है, छिलका, वो दालचीनी के मसाले के रूप में यूज किया जाता है। तो आप इनके स्टेम्स मजबूत हो जाएंगी तो आप दालचीनी ले सकते हैं यहाँ से। तीसरा पौधा दोस्तों तेज़ पत्ता का। आप तेज़ पत्ता को ज़रूर अपने बालकनी में जगह दीजिए अपने छत पर, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे से, बहुत ही तेज़ी से किसी भी मौसम में किसी भी इस प्लेस पे ग्रो करने वाला पौधा है। इसको जितना हो सके उतना धूप दिखाइए और जितनी अच्छी मिट्टी आप वेल ड्रेन्ड मिट्टी देंगे उतनी अच्छी पौधे की ग्रोथ होगी। आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्रोथ है मेरे पौधे में। इसके पत्तों को आप यूज कर सकते हैं, हरे पत्ते भी यूज कर सकते हैं और ड्राई करके भी इन्हें स्टोर कर सकते हैं आप मसालों की तरह यूज करने के लिए।
जो नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों, उसकी हम बात करेंगे, ये जावित्री या जायफल। दोस्तों, जावित्री और जायफल दोनों एक ही पौधे से प्राप्त होते हैं। जब इसमें फ्लावर आते हैं और वो फूल फल बनता है तो जो फल वाला हिस्सा होता है अंदर का, वो जायफल के रूप में यूज होता है और जो उसका फल का छिलका होता है वो जावित्री होती है। तो दोस्तों, आप अपने टेरेस पे, अपने गमले में जावित्री या जायफल को भी लगा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आप लगा सकते हो लौंग। लौंग के लिए भी दोस्तों आप पंद्रह इंच का गमला ले लीजिए। लौंग आपका बहुत ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन फीट की हाइट तक जाएगा। आप इसके पत्तों को डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें से बहुत ही अच्छी लौंग की खुशबू आती है पत्तों से। और फिर इसमें जब फ्लावर्स आते हैं तो वो लौंग में बनते हैं, तो इनको भी आप अपने छत पर लगा सकते हैं। फिर दोस्तों आप इलायची के पौधे को लगा सकते हैं। इलायची को आप स्टार्टिंग में छोटे गमले में लगाइए, पर जब ये थोड़ा बुशी होने लगे तो इन्हें शिफ्ट कर दीजिए किसी बड़े पॉट में। इनके पत्ते को आप यूज नहीं कर सकते हैं, पर इसमें जब फ्लावर्स आते हैं करीब डेढ़ साल, साल डेढ़ साल के पौधे में आपके फ्लावर्स आने लगेंगे और वो इलायची में बनते भी हैं। मेरा पौधा जो बड़े गमले में था तो उसमें फ्लावर्स तो आए थे, पर वो फ्रूट में बदल नहीं पाए थे और मेरा गमला किसी रीजन से टूट गया था, तो मैंने उसमें से कुछ पौधे निकाल के छोटे गमले में शिफ्ट किए थे। इनकी रूट्स आप निकाल के शिफ्ट कर सकते हो, एक से कई पौधे बना सकते हो। इस तरह से इसमें कई सारे पौधे निकल जाते हैं, तो आप इन्हें निकाल के एक पौधे से कई पौधे बना सकते हैं। तो आप इलायची भी लगा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों मैं एक बहुत ही विशेष पौधे के बारे में बात करने जा रहा हूँ, कपूर का पौधा। दोस्तों ये कपूर का पौधा है, इसे भी आप अपने छत पर बालकनी में जगह दे सकते हैं और ये बहुत ही इजी टू ग्रो है। बस इसमें आप नमी का ख्याल रखें, पौधा बहुत ही अच्छे से ग्रो होगा किसी भी वेदर में, किसी भी कंडीशन में। तो आप इसे भी 12 बाई 12 के ग्रो बैग में लगा सकते हैं। कपूर दोस्तों जो इसमें से गोंद सा निकलता है इसके टहनियों से, उसको सुखाकर उसे बारीक पीसकर उससे कपूर बनाया जाता है। तो जो मार्केट में आजकल कपूर मिल रहे हैं वो ओरिजिनल नहीं होते हैं, केमिकल वाले होते हैं। ओरिजिनल कपूर इस कपूर के पौधे के गोंद से बनता है। तो आप कपूर का पौधा भी अपने बालकनी में या छत पे गमलों में लगा सकते हैं। दोस्तों अगला जो पौधा है वो हींग का पौधा है। इसकी डिटेल वीडियो मेरे चैनल पे पड़ी हुई है, फुल केयर ऑफ हींग प्लांट। आप हींग के पौधे को भी लगा सकते हो अपने ग्रो बैग में छत पर। हींग का पौधा, इसकी पत्तियों से तो कोई स्मेल नहीं आती है, पर इनकी टहनियों से, अगर टहनियों को आप हाथ से रगड़ेंगे और उन, उसको स्मेल करेंगे तो इसमें से हींग की खुशबू आती है। और जो हमारा हींग दोस्तों निकलता है, इससे प्योर हींग निकलता है। जो पौधे की आगे की टिप होती है उससे हींग चूता है। मैं आपको पुरानी वीडियो मेरी पड़ी हुई है हींग, मैंने पौधे पे लगा हुआ दिखाया है और मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ देखिए इस तरह से हींग निकलता है।
और इसे ही हम निकाल के हींग की तरह यूज करते हैं। इस जो हींग आपको दिख रहा है गोंद, इसमें बहुत ही अच्छी हींग की खुशबू आती है और बहुत कम मात्रा में आप इसे यूज करें तो ये अच्छी तरह से आपके खाने को सुगंधित बनाता है। दोस्तों, ये कुछ प्लांट्स थे मसाले के जो मैंने अपने छत पर गमलों में लगा रखा है। इसके अलावा आप जैस्मिन भी लगा सकते हो, जीरा भी लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। मैंने चूँकि जीरा नहीं लगाया है। और आप काली मिर्च का पौधा भी अपने छत पर गमलों में लगा सकते हैं। बेल होती है काली मिर्च की, वो भी आपकी अच्छी चलेगी। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि मसालों के पौधे के लिए मिट्टी किस प्रकार तैयार करना है। दोस्तों मिट्टी जो तैयार करनी है इसमें इस प्रकार इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए तैयार करनी है कि इसमें वाटर होल्ड बिल्कुल भी ना हो मसालों के पौधे में। तो हमें जो मिट्टी तैयार करनी है 50 परसेंट नॉर्मल गार्डन सॉइल, आपको 30 परसेंट काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट लेनी है, साथ में 10 से 15 परसेंट आपको रेत लेनी है, सादी रेत, और उसके अलावा आपको 5 से 10 परसेंट में बोन मिल, नीम खली और एंटी फंगल कोई भी पाउडर आप ज़रूर यूज करें। इसके अलावा आप सरसों की खली यूज कर लें। तो ये मिट्टी आप इस प्रकार तैयार करें अपने गमलों के लिए। अब दोस्तों इसमें कंपोस्टिंग की बात करें तो आप हर महीने में एक बार आप बोन मील, काउडंग कंपोस्ट मिला के पौधों में डालते रहें। 12 इंच का गमला है आपका तो एक से डेढ़ मुट्ठी, और अगर 15 इंच का गमला है तो दो मुट्ठी आप हर महीने में डालते रहें। बहुत ज़्यादा कंपोस्टिंग की आवश्यकता नहीं होती है, बस आपकी गमलों में पानी ना रुके, मिट्टी ड्राई रहे। चूँकि सर्दियाँ चल रही हैं तो सर्दियों में दोस्तों आप ख्याल रखिए कि हफ्ते में एक से दो बार अपने गमले की गुड़ाई ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।